हेलो, मेरा नाम योगेश है और आज मैं आपको बताने वाला हूँ हाइपरलिंक फंक्शन के बारे में। तो हाइपरलिंक क्या है और वो कैसे काम करता है तो उसके बारे में आज हम जानेंगे। उसके बारे में बताने के लिए मैं सबसे पहले आपको ना उसका सिंटेक्स दिखा देता हूँ। तो अगर मैं इसके सिंटेक्स की बात करूँ तो मैं सिंपल यहाँ पे अगर हाइपर लिंक तो आप इसका सिंटेक्स देखेंगे, ये सबसे पहले यूआरएल पूछता है। यूआरएल वो हो गया कि हमें किसी को भी, कोई भी हाइपरलिंक, कोई भी जैसे सिंपल सा यूआरएल है, जैसे मैंने ये Google sheet, गूगल फॉर्म का जो है वो यूआरएल लिया हुआ है, तो मैं ये यूआरएल ले लेता हूँ। इसको मैं सिंपल एक बार कॉपी कर लिया। ये यूआरएल लेने के बाद मैं क्या करूँगा, यहाँ पे वो यूआरएल पेस्ट करूँगा डुअल कोट्स के अंदर। मैंने उस यूआरएल को कोड, कोड के अंदर पेस्ट किया, कॉमा, उसके बाद मैं क्या है इस यूआरएल को कोई अगर वो देना चाहता हूँ नाम या कोई लेबल, तो मैं वो दे सकता हूँ। जैसे मैंने क्लिक here कर दिया, मैं क्लिक here थोड़ा वैसे कर देता हूँ, मैंने क्लिक here किया और सिंपल मैं इसको क्लोज करके एंटर कर दूंगा। अब आप देखेंगे जो मेरा जो यूआरएल है, ये जो फॉर्म का जो यूआरएल है, इतना बिग यूआरएल था, बट ये हाइपरलिंक से क्या हो गया, ये शॉर्ट भी हो गया और ये लिंक है। अगर मैं इस पर क्लिक करता हूँ तो ये फॉर्म ही ओपन होगा। अब देखिए ये फॉर्म ओपन हो जाएगा अभी, ये देखिए ये फॉर्म ओपन हो गया। तो इस तरीके से मैं क्या कर सकता हूँ, हाइपरलिंक फंक्शन के थ्रू मैं क्या कर सकता हूँ, जो भी मेरे यूआरएल जो शीट पे पड़े हुए हैं तो मैं उनको शॉर्ट करके यहाँ पे ला सकता हूँ। और एक चीज़ और है, अगर मैं इस शीट को पब्लिश कर देता हूँ, पब्लिश जो इसका लिंक हम लेते हैं यहाँ से, तो पब्लिश टू द वेब करने पर जो लिंक मिलेगा उसमें क्या होता है, बाकी चीज़ें नॉन एडिटेबल होती हैं, बट आप यूआरएल पे क्लिक कर सकते हो, उस पर उस पर यूआरएल पे क्लिक हो जाता है, कोई इशू नहीं होता है। और जिस तरीके से ये फंक्शन के थ्रू हुआ, जैसे फंक्शन के थ्रू जैसे हमने ये बनाया हाइपरलिंक, तो मैं इसमें किसी का भी लिंक डाल सकता हूँ, कोई वेबसाइट का लिंक डालना चाहता हूँ या कोई शीट का लिंक डालना चाहता हूँ, तो मैं वो सारी चीज़ें इसमें डाल सकता हूँ। सिंपल इस तरीके से मैंने यूआरएल डालना है डुअल कोट्स के अंदर कॉमा करके, और मैं इसका एक लेबल दे दूंगा। जैसे मैंने अपनी वेबसाइट का लिंक डाला होता तो मैंने वेबसाइट यहाँ पे लिख दिया और मैंने सिंपल इसको क्लोज कर दिया। अब मैं इस पर क्लिक करूंगा तो मेरी वेबसाइट खुलेगी, अगर मैंने वेबसाइट का यूआरएल डाला होगा तो। तो इस तरीके से हम इसमें बना सकते हैं। और इसके साथ साथ जैसे ये फंक्शन से यूज हो रहा है, फंक्शन के अलावा भी हम इसमें एक चीज़ है उससे भी यूज कर सकते हैं, तो वो है ये, आप ये देखेंगे ऊपर जो है इंसर्ट लिंक का ऑप्शन है। तो जिस भी सेल पे जाके, इस सेल पे अगर मैं करना चाहता हूँ तो इस सेल पे जाके मैं इस पे क्लिक करूंगा। क्लिक करने के बाद क्या होगा, फिर से ये लिंक पूछता है, तो मैं यहाँ पे लिंक डाल देता हूँ। यहाँ पे लिंक डालने के बाद मुझे कोई टेक्स्ट जो डालना है वो मैंने डाल दिया फॉर्म और इसको अप्लाई कर दिया। तो इस तरीके से भी मैं जो है वो यूआरएल इसमें अटैच करा सकता हूँ। एक जो है यूआरएल हम इसके थ्रू कर सकते हैं इंसर्ट लिंक के थ्रू, और एक जो है हाइपरलिंक फंक्शन को यूज करके। तो ये दो तरीके हैं कोई भी हमारी जो लिंक्स हैं उनको Google sheet पे रखने के लिए। पब्लिश लिंक होने के बाद इस फाइल को अगर मैं पब्लिश कर दूं, उसके बाद जो है ये क्लिकेबल होता है।
तो ये यूज़ है इस हाइपरलिंक फंक्शंस का। इसका सिंटैक्स अगर आप देखना चाहते हैं तो आप इस पर सिंपल ऐसे टाइप करके और आप सिंटैक्स वगैरह देख सकते हैं। ये रहा।